प्रिय विद्यार्थियों, हमने पिछले लेक्चर में बात की कि भारतीय जो प्राचीन आख्यान है, जो पौराणिक आख्यान है, उनमें किस प्रकार के भौगोलिक संदर्भ मिलते हैं, किस प्रकार के भौगोलिक स्वरूपों का विवरण मिलता है। हमने पढ़ा कि पौराणिक आख्यानों में समस्त ज्ञात विश्व को, स्थलखंडों को कुछ द्वीपों के रूप में स्थापित करने का प्रयास किया गया और उनके विवरण प्रस्तुत किए गए। और जब हम उनका अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि बहुत कुछ जो वर्तमान भूमियां हैं उनसे वो बहुत कोरिलेट करते हुए दिखते हैं, मतलब बहुत कुछ यथार्थ के करीब वो विवरण मिलते हैं। हमने कुछ द्वीपों की बात की थी। हमने ये बात की थी कि सात द्वीपों में, सात स्थल खंडों में आ, समस्त ज्ञात विश्व को पौराणिक आख्यानों में हमारे स्कॉलर्स ने बांटा। पांच की बात हम कर चुके थे। आज हम आगे चलते हैं। आ, अगला द्वीप है क्रौंच द्वीप। The Mahabharata locates Kraunch Dvipa in the north and west of Meru, that is Pamir. This Dvipa is watered by thousands of streams in addition to the seven important rivers which carry great volume of water. The Dvipa therefore is definitely a humid region with abundant rainfall. The entire northwest Europe, including British Isles and Iceland, thus constitutes the part of this Dvipa. <clears throat> अब अगला जो विवरण मिलता है वो महाभारत में स्पेशली मिलता है क्रौंच द्वीप का, जिसमें उन्होंने ये बताया कि ये पामीर के उत्तर पश्चिम में स्थित है। पामीर जो जिसको हम आज पामीर कहते हैं, जिसको मेरू पर्वत के रूप में जिसका उल्लेख किया गया हमारे पौराणिक आख्यानों में, हमारे महाभारत में। और इसके उत्तर पश्चिम में स्थित का मतलब है जो उत्तरी पश्चिमी यूरोप है वर्तमान में, जहाँ पे कि ब्रिटेन है, ब्रिटिश जो द्वीप समूह है, आइसलैंड है, वो हिस्सा इसमें सम्मिलित किया जा सकता है। यहाँ इन्होंने बताया कि बहुत बड़ी मात्रा में पानी को लेती हुई, बहुत बड़ी मात्रा में पानी से लबालब भरी हुई नदियाँ प्रवाहित होती हैं। इसका मतलब है कि यहाँ पर पर्याप्त वर्षा का क्षेत्र है, ये पर्याप्त जलापूर्ति का क्षेत्र है और ह्यूमिड रीजन है, आर्द्र प्रकार की जलवायु रखने वाला क्षेत्र है। तो सारा जो भी नॉर्थ वेस्ट यूरोप है, उत्तरी पश्चिमी यूरोपियन जो क्षेत्र है, वो इसमें सम्मिलित किया जा सकता है, जिसमें नदियां हैं, नित्य प्रवाही नदियां हैं, ह्यूमिड रीजन है, आर्द्र प्रकार की जलवायु मिलती है और ये जो हिस्सा है ये सारे ये अपने मेरू पर्वत के उत्तर पश्चिम में स्थित है, ये विवरण मिलते हैं। अगले जिस स्थलखंड की बात की गई है वो है Shakdvipa. Shakdvipa has been identified as a wide stretch of land to the southeast of the Jambudvipa, covering the present Burma, Thailand, Vietnam, Malaysia, Indonesia and the islands of the Southeast Asia, that is called East Indies. This was hot and moist climate with thick cover of evergreen forest. अब शकद्वीपा जो क्षेत्र है, जिसको हम आज दक्षिणी पूर्वी द्वीप समूह कहते हैं, और थोड़ा सा जो साउथ ये ईस्ट इंडीज़ का जो हिस्सा है, साउथ ईस्ट एशिया जिसको हम कहते हैं, दक्षिणी पूर्वी एशियाई हिस्सा है, जो अपने जम्बू द्वीप जिस जो कि भारतीय उपमहाद्वीप है, उस जम्बू द्वीप के दक्षिण पूर्व में स्थित वाला क्षेत्र है, जिसमें हम वर्तमान के Myanmar, Thailand, Vietnam, Malaysia, Indonesia, इन सारे हिस्सों को सम्मिलित कर सकते हैं। ये सारा का सारा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है जहाँ पर उष्ण आर्द्र प्रकार की जलवायु मिलती है। हॉट एंड मॉइस्ट क्लाइमेट है, क्योंकि विषुवत रेखीय क्षेत्र है इसलिए यहाँ पर सदाबहार वर्षा वन मिलते हैं और उष्ण आर्द्र जलवायु मिलती है। ये विवरण हमारे आख्यानों में शकद्वीप के नाम से उल्लेखित किया गया है। Apart from the dvipas that is continents, मतलब इनको हम आज के जो कॉन्टिनेंट्स हैं उनके हिसाब से आ, उनसे कोरिलेट कर सकते हैं। The classical Indian scholars also try to delineate the boundaries and frontiers of the Indian subcontinent. मतलब सिर्फ ये इन्हीं का विवरण नहीं दिया बल्कि भारतीय उपमहाद्वीप की जो सीमाएं हैं उनको स्थापित करने की या उनको सीमांकित करने की चेष्टा भी आ, हमारे स्कॉलर्स ने की। In the Vedic period, or we can say in the Vedic literature and Puranas, India has been given different names, but Bharatvarsha is the one most commonly used in them. हमारे पुराणों में, हमारे वैदिक साहित्य में भारत की जो भारतीय उपमहाद्वीप है उसके लिए कई नामों का प्रयोग किया गया है, पर जो एक सर्वसम्मति से जो मान्य नाम है वो भारतवर्ष है। भारतवर्ष के तौर पर भारतीय उपमहाद्वीप को सीमांकित करके और उसका विवरण करने का प्रयास किया गया है। ये सच है कि उस समय के स्कॉलर्स ने संपूर्ण ज्ञात विश्व पर अपनी नज़र डाली और उस दृष्टिपात के द्वारा और अपने उस दृष्टिपात किया, उसका अध्ययन किया, उनके विवरण भी प्रस्तुत किए। लेकिन ये भी सच है कि क्योंकि वो निवास भारतीय उपमहाद्वीप में करते थे वो स्कॉलर्स, इसीलिए उन्होंने भारतीय क्षेत्र का विवरण ज़्यादा दिया है, उसका अध्ययन वो ज़्यादा गहनता से कर पाने में समर्थ हो पाए हैं। इसलिए भारतवर्ष के विवरण को हम अलग से आ, उनके संदर्भ में उल्लेखित कर सकते हैं। अब भारतवर्ष का क्या अध्ययन और क्या विवरण उन्होंने प्रस्तुत किया, हम इसकी बात करेंगे। Bharatvarsha is commonly identified with the Indian subcontinent, but in fact no comprehensive designation was given to the Indian subcontinent in ancient Indian or foreign literature. Sapta Saindhav was the name given to the Punjab plains by Vedic Aryans. Aryavarta was the designation of Aryans. अब भारतवर्ष के लिए भी हम जो अध्ययन करते हैं या हम जो लिटरेचर पढ़ते हैं जिसमें भारतवर्ष का जिस प्रकार का विवरण दिया गया है, उससे हम वर्तमान में ये कह सकते हैं कि भारतीय उपमहाद्वीप के लिए ये शब्द दिया गया, लेकिन भारतीय उपमहाद्वीप जैसा शब्द हमारे पौराणिक आख्यानों में, हमारे वैदिक लिटरेचर में, हमारे प्राचीन साहित्य में कहीं नहीं मिलता। उन्होंने बल्कि अलग अलग हिस्सों को अलग अलग नाम भी दिए हैं, जैसे जो वे, वेदों के टाइम में जो विवरण मिलते हैं उसमें जो पंजाब की भूमि है, पंजाब के जो नदियों नदी निर्मित जो मैदान है उसको सप्त सैंधव कहा गया। इसी तरीके से आर्यों आर्यों ने भारतवर्ष को आर्यवर्त कहा क्योंकि उन्होंने आर्यों का एरिया या आर्यों का क्षेत्र कहा। तो इस तरीके के नामकरण भी भारतवर्ष के संदर्भ में हमारे लिटरेचर में, हमारे जो प्राचीन साहित्य है उसमें मिलते हैं। Now mountains and rivers of Bharatvarsha. The Vedas, epics and Puranas have mentioned a series of mountains in Bharatvarsha.
Himavar, Uttarakuru, Uttar Madra, Trikakut that is Hindukush, Vindhya, Paripatra, Durdura and Mahendra are the main mountains described in the Indian ancient Indian literature. मतलब पामीर की गांठ से जो हिंदुकुश तक जाता है वो हिस्सा, फिर उसके बाद विंध्य पर्वत, महेंद्र पर्वत, ये सारा जो पर्वतीय क्षेत्र है हिमालय, ये सारा का सारा पर्वतीय क्षेत्र का विवरण हमारे जो लिटरेचर है, जो हमारे वेद हैं, पुराण हैं, या जो हमारे ये महाकाव्य है रामायण और महाभारत, इनमें मिलता है। The Himalayas are mentioned as lying in the north, extending from west to east with its bend like a bow. ये हम आज भी पढ़ते हैं और ये बिल्कुल सही विवरण उस समय में भी मिलते थे, उस समय के स्कॉलर्स ने भी दिए हैं कि हिमालय उत्तर में स्थित है भारतवर्ष के और ये पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व इसका विस्तार मिलता है और ये धनुषाकार रूप में मिलता है, मतलब धनुष की तरह उसका कर्व मिलता है, जो हम आज भी देखते हैं। Its regional divisions into Antargiri, that is inner Himalayas, and Bahirgiri, that is outer Himalayas, have been mentioned in the Mahabharata. Mahabharat में जिसको अब हम आज पढ़ते हैं कि जो शिवालिक्स हैं और उच्च हिमालय और मध्यम हिमालय, हम इस प्रकार से आज जो विवरण पढ़ते हैं, इस प्रकार के विवरण वहाँ उस समय भी मिलते थे। और हिमालय को उसकी ऊंचाई या उसके स्वरूप के आधार पर हिमालय पर्वतमाला को भी दो वर्गों में बांटा गया, अंतर्गिरी जो कि आंतरिक हिमालय था और बहिर्गिरी बाहरी हिमालय। The Kailash mountain has been said to be studded with diamonds, minerals and other precious, precious stones. This was the abode of Apsaras and Devas. Kailash mountain को जो सबसे उच्च पर्वतीय क्षेत्र था, जो कि हमारी हिमरेखा से ऊपर का क्षेत्र है, उसके लिए ये कहा गया कि यह भूमि, यह खनिज पदार्थों, हीरे पन्नों और अन्य जो भी कीमती पत्थर हैं उनसे, उन से भरी हुई भूमि है और ये वस्तुतः अप्सराओं और देवताओं का क्षेत्र है। मतलब ये बहुत एक स्वर्गिक आभा इस क्षेत्र में मिलती है और स्वर्गिक समृद्धि इस क्षेत्र में प्रकृति ने दी है, इस बात को उल्लेखित करने का प्रयास किया गया। About the Vindhyans, it has been said that it is an extensive mountain with hundreds of peaks variegated with trees and creepers. It stretches along the banks of Narmada River up to Kaimur through Amarkantak. The Eastern Ghats were known as Mahendramali and the Malabar coast includes the Nallamalai, Annamalai and Ettamalai ranges. Vindhyans के बारे में जैसे कि हम आज वर्तमान जो इंडियन ज्योग्राफी हम पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि नर्मदा और ताप्ती के बीच में वहाँ पे उस क्षेत्र में विंध्यन्स मिलते हैं, विंध्याचल पर्वतमाला मिलती है। उसके लिए ये कहा गया कि ये विस्तृत पर्वतमाला है जिसमें कि हज़ार सैकड़ों की संख्या में चोटियाँ मिलती हैं। यहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में पेड़ मिलते हैं, लताएँ मिलती हैं, मतलब सघन वनस्पति का क्षेत्र, ये पर्वतीय क्षेत्र ये है और ये नर्मदा नदी के किनारे पर फैला हुआ है। नर्मदा नदी के किनारे के सहारे सहारे इसका विस्तार मिलता है और कैमूर तक और अमरकंटक से होती हुई नर्मदा यहाँ पर प्रवाहित होती है। ये सारा स्वरूप या इस क्षेत्र में जो पर्वतमाला है वो विंध्याचल पर्वतमाला के रूप में स्थापित है। ईस्टर्न घाट जिसको, जो कि पूर्वी घाट क्षेत्र है, उसको उस समय में महेंद्र माली कहा गया। और जो मालाबार कोस्ट, कोस्ट है, जो पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट में भी जो मलाबार तटीय क्षेत्र है वहाँ पर उसके अंतर्गत, अंतर्गत नल्लामलाई, अन्नामलाई और एटामलाई पर्वतीय श्रृंखलाओं को, पर्वतीय पर्वतमालाओं को सम्मिलित किया गया। वो अध्ययन हम आज भी करते हैं। There are a number of other mountains also given in the Puranic literature. Some of them are that is Sahyadri, Western Ghats in Maharashtra, जिसको हम आज सह्याद्री के नाम से जानते हैं, उसका विवरण मिलता है। Suktiman, that is mountains of Khandera, Ajanta, Golconda, ये वही दक्षिण के जो हैं, दक्षिण के जो संपूर्ण पर्वतीय क्षेत्र है उसको अलग-अलग हिस्सों में इन्होंने अलग-अलग नाम से पुकारा। And Rika mountains from Ken to Ton rivers north of Vindhya, ये विवरण उस समय में भी मिलते हैं। Apart from mountains, there are many drainage systems describes in the, described in the ancient Vedic and Puranic literature. The Rigveda has mentioned rivers like the Ganga, the Yamuna, the Saraswati, the Sutadri, that is Satluj, Parushni, that is Ravi, Asikni, that is Chenab, Vitasta, that is Jhelum, Jikia, that is upper part of Indus, Susoma, that is Savan, Sindhu, Indus, etc. Kubha, Kabul, Gomati, Gomala, Krumu, Kurrum. There are references of the Indus drainage system, Narmada, Tapti, Godavari, Krishna, Kaveri and Tungbhadra. About the Ganga, the Brahmaputra and Brahmaputra rivers, there are elaborate descriptions. अब जब हम नदियों की बात करते हैं, भाई पर्वतीय क्षेत्र की बात वहाँ पे मिलती है, इसका मतलब स्थलाकृतिक जो अध्ययन है वो हमारे स्कॉलर्स ने किए और जो अध्ययन किए उनको विश्व के समक्ष रखा भी, उनके विवरण प्रस्तुत किए। फिर ड्रेनेज अपवाह तंत्रों का विवरण भी मिलता है, विभिन्न नदियों का विवरण मिलता है, जिसमें हम सिंधु जो रिवर सिस्टम है, जो सिंधु अपवाह तंत्र है, नदी तंत्र है, उसका अध्ययन हमें मिलता है। हमें गंगा का जो नदी तंत्र है उसका विवरण मिलता है। हमें दक्षिण की जो नदियाँ हैं, तुंगभद्रा, ये कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, इन सब के विवरण भी मिलते हैं। तो विस्तृत विवरण हमें इन समस्त नदी क्षेत्रों के मिलते हैं। इसका मतलब है कि उस समय के जो स्कॉलर्स थे उनका पूरा ध्यान इस बात पर था कि किस प्रकार के की नदियों से समस्त क्षेत्र किस प्रकार से आच्छादित है, कौन सी नदी कहाँ से निकलकर कहाँ प्रवाहित होती है और किस प्रकार से उस क्षेत्र में जीवन यापन का आधार बनती है। क्योंकि ये तो सच है कि नदियों के किनारे सबसे पहले सभ्यताओं का विकास हुआ था। तो ये विवरण वहाँ पर हमें अपने जो हमारा जो प्राचीन लिटरेचर है उसमें देखने को मिलते हैं। अब इसमें गंगा और ब्रह्मपुत्र इन दोनों के बहुत ज़्यादा विस्तृत विवरण मिलते हैं, थोड़ा सा जिक्र हम उसका अभी करते हैं। The Ganga, the river Ganga is said to flow from the Bindu Sarovar, that is Gangotri, आज हम जिसको गंगोत्री कहते हैं, in the initial phase it was divisible into seven channels, out of which three channels Haridini, Pavani and Nalini flow eastward and other three Suchaksu, Sita and Sindhu now westward. The seventh channel known as Ganga followed the southern course in the Great Plains of India. It is joined by the Yamuna at Prayag, that is Allahabad. The Ganga, after passing through thousands of mountains and hills, irrigates hundreds of valleys and passes through thousands of forests and hundreds of caves. It then merges into the, into the southern sea. <clears throat> Ganga Bengal की खाड़ी में गिरती है, यह हम आज जानते हैं। उस समय उसे दक्षिणी सागर ही कहा गया था कि भारत के जो उपमहाद्वीप है उसके दक्षिण में जो, जो सागरीय क्षेत्र मिलता है उसे दक्षिणी सागर कहा गया। ये बात कही गई कि गंगोत्री, जिसको उस समय में बिंदु सरोवर कहा गया, वहाँ से गंगा निकलती है और उसके बाद ये मूलतः इसकी सात शाखाएँ हैं, जिसमें से तीन पूर्व की तरफ चली जाती हैं, तीन पश्चिम की तरफ चली जाती हैं और गंगा स्वयं एक बड़ी जलधारा के रूप में दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है। और भारतीय जो महान मैदान है, जो भारत के मध्यवर्ती भारत में जो बड़े मैदानी क्षेत्र हैं, जलोढ़ मैदानी क्षेत्र हैं, उनमें प्रवाहित होती है। और यहाँ से इस मैदानी क्षेत्र में आने के बाद यह प्रयागराज पर यमुना से मिलती है और उसके बाद ये दोनों मिलकर उसके बाद बहुत सारे पर्वतीय क्षेत्रों, बहुत सारे वनस्पतिक क्षेत्रों से, बहुत सारी गुफाओं से गुजरती हुई अंततः यह दक्षिणी सागर में गिरती है। ये सच है कि जो आज हम बात करते हैं कि गंगा यमुना बहती हुई आगे ब्रह्मपुत्र से मिलती हुई उसके बाद डेल्टा बनाकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है, वो एग्जैक्ट ये विवरण नहीं मिलते, लेकिन गंगा के प्रवाह का विवरण विस्तार से हमारे आख्यानों में मिलता है। अब सांगपो, जिसको कि हम आज ब्रह्मपुत्र कहते हैं, there is mention of river Lohitya, that is Brahmaputra, Lohitya भी उसे कहते हैं, which debouches at Dihang near Sadiya, that is Assam. It has its source about 100 kilometers east of Daya as given in the ancient Hindu traditions. Among the rivers to the south, the river of Narmada is said to take its course from the Amarkantak Hills. Its length is said to be 100 yojana, yojans, which tallies with the modern measurement. It is said to debouch into the Paschimodadhi Arabian Sea. In the Puranas, it has also been mentioned that to the south of Bharatvarsha there is an ocean, Mahasagara, which is, we can call it Indian Ocean, which is more than 10,000 yojans in extent. In the Mahasagara, there are numerous islands or dvipas.
अब ब्रह्मपुत्र का कोर्स मिलता है, नर्मदा का कोर्स भी मिलता है, नर्मदा का जिक्र भी मिलता है कि किस तरीके से वो प्रवाहित होकर और उसके अमरकंटक हिल से निकलती हुई और उसके बाद वो सागर में गिरती है। और इनके, इन क्षेत्रों के जो मेजरमेंट्स हैं, जो मापन का जो जिक्र मिलता है, वो वर्तमान जो यथार्थ मापन है उसके बहुत करीब मिलता है। ये एक इम्पॉर्टेंट और उल्लेखनीय तथ्य है हमारे एंशिएंट ज्योग्राफी का। इसके बाद ये भी जिक्र मिलता है कि दक्षिण में एक महासागर है, भारतवर्ष के दक्षिण में महासागर है जिसको कि आज हम भारतीय, सॉरी, हिंद महासागर के नाम से जानते हैं, और इसका भी विस्तार दिया गया है और ये भी कहा गया है कि इस महासागर में कई द्वीप, आइलैंड्स मिलते हैं। अब इन द्वीपों का जिक्र अलग तरीके से मिलता है। पहले जिन द्वीपों की बात की गई वो वस्तुतः महाद्वीपीय क्षेत्र को संबोधित करने के लिए, इंगित करने के लिए जिक्र किया गया, लेकिन ये द्वीप जो है ये महासागर में मिलने वाले द्वीपों की बात यहाँ पर की गई है। In the Mahasagara there are numerous islands. From the foregoing paras it is vividly clear that the rishis, astronomers and scholars of the ancient Indian Vedic and Puranic period had well developed concepts about cosmology, cosmogony, bhugol, khagol, etc. Their knowledge about the size, shape of the earth, continents, oceans, islands, eclipses, earthquakes, volcanoes, mountains, rivers, lakes, bays, and people was appreciably correct and reliable. In fact, the Indian scholars contributed significantly in the growth and development of geography and its allied sciences. मोटे तौर पर अगर हम समराइज़ करें, निष्कर्षात्मक तौर पर अगर हम कहें कि प्राचीन भारतीय चिंतन में भूगोल की लगभग सारी शाखाओं, ये भी सच है कि भूगोल को भूगोल विषय के रूप में स्थापित नहीं किया गया था उस समय तक ज्ञान के क्षेत्र में, लेकिन ये सच है कि भूगोल की विविध शाखाओं का विवरण हमारे स्कॉलर्स ने दिया है और बहुत ऑथेंटिक विवरण दिया है, सत्य के काफ़ी करीब वाला विवरण दिया है, चाहे वो हमारे नक्षत्र विज्ञान हो, खगोल शास्त्र हो, चाहे भूगोल की विभिन्न शाखाएं हों, जिसमें हम लिथोस्फीयर की स्टडी की बात कर सकते हैं, हम हाइड्रोलॉजी की बात कर सकते हैं, हम क्लाइमेटोलॉजी की बात कर सकते हैं, इन सबके विवरण मिलते हैं। फिजियोग्राफी भी मिलती है, क्लाइमेटोलॉजी भी मिलती है, इन सबके विवरण मिलते हैं। ज्ञात विश्व के विस्तार का जिक्र भी किया गया, रीजनल डिस्क्रिप्शंस भी मिलते हैं, ड्रेनेज के डिस्क्रिप्शंस भी मिलते हैं, ग्रहणों की बात मिलती है, ज्वालामुखी भूकंप की गतिविधियों की बात मिलती है, और ये सारे विवरण बहुत ज़्यादा सत्य के करीब मिलते हैं। तो हम ये मान सकते हैं कि भारतीय भौगोलिक चिंतकों ने, भारतीय चिंतकों ने जो भूगोल का ज्ञान है उसमें अपना बहुत अभूतपूर्व योगदान दिया, बहुत ज़्यादा मतलब आ, सत्य के करीब के विवरण उन्होंने प्रस्तुत किए और आगे के जो भौगोलिक अध्ययन या अनुसंधान हुए उनके लिए एक सुदृढ़ पृष्ठभूमि प्रदान की। क्योंकि अगर बेसिकली, बेसिकली हमारे पास ये सारे कंसेप्ट्स नहीं होते तो शायद आगे के अध्ययन करने के लिए फिर से ज़ीरो से शुरू करना पड़ता, लेकिन एक अगर हम बहुत ज़्यादा वैज्ञानिक मेजरमेंट्स को छोड़ दें तो ज़्यादातर डिस्क्रिप्शंस जो हैं वो हमें उस समय के अपने आख्यानों में मिलते हैं, पौराणिक आख्यानों में, हमारे वैदिक लिटरेचर में, हमारी जो महाकाव्य हैं, हमारे जो एपिक्स हैं उनमें मिलते हैं और वो हमें भौगोलिक ज्ञान की दिशा में मार्गदर्शन करने के लिए, हमें रास्ता दिखाने के लिए बहुत बड़ा और सुदृढ़ आधार है। एंशिएंट ज्योग्राफिकल थॉट हमने पढ़ा। आगे के लेक्चर्स में हम बात करेंगे कि इसके बाद आधुनिक भूगोल का विकास किस तरीके से भारत में मिलता है, भारतीय चिंतकों ने, भारतीय ज्योग्राफर्स ने किस प्रकार से इसमें योगदान दिया, ये जिक्र हम आगे के लेक्चर्स में करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.